Hello friends and welcome to civil services dream. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे IUCN के बारे में। इससे पिछले वाले वीडियो में हम लोगों ने यूनेप के बारे में पढ़ा था और इस वीडियो और एक क्वेश्चन भी सॉल्व किया था। तो इस वीडियो में भी हम लोग लास्ट में एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तो बहुत ध्यान से देखिएगा। तो IUCN यानी International Union for Conservation of Nature, जिसे हिंदी में कहेंगे प्रकृति संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ। तो चलिए देखते हैं इसके बारे में। तो IUCN इसकी स्थापना कब हुई थी? 1948 में इसकी स्थापना हुई थी। और जब इसकी स्थापना हुई थी 1948 में, तब इसे इसका नाम था International Union for the Protection of Nature, ठीक है। और वर्तमान में इसका क्या नाम है? International Union for the Conservation of Nature. ये पॉइंट मैंने लास्ट में यहाँ पे लिख दिया था, हालांकि उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, लेकिन फिर भी आपकी जानकारी के लिए। It was previously called the International Union for the Protection of Nature के नाम से भी ये जाना गया जब इस जब इसकी स्थापना हुई थी, और बाद में इसे वर्ल्ड कंजर्वेशन यूनियन के नाम से भी जाना गया। तो ये क्वेश्चन कभी-कभी शायद कभी ये पूछा जा सकता है कि वर्ल्ड कंजर्वेशन यूनियन के नाम से किसे जाना जाता है, मतलब किसे जाना गया, तो IUCN को ही जाना जाता है उसे, ठीक है। तो इसकी स्थापना हुई थी 1948 में और इसका मुख्यालय, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, इसका मुख्यालय है ग्लैंड स्विट्जरलैंड में। कंट्री का ही नाम आप याद रखिए, ज़्यादातर कंट्री ही पूछी जाती है। अब है इसका मुख्य कार्य, तो इसका मुख्य कार्य क्या है, ये किस फील्ड में काम करता है? Working in the field of nature conservation and sustainable use of natural resources, यानी एक तो प्रकृति के संरक्षण के क्षेत्र में काम करता है और sustainable use of natural resources यानी प्राकृतिक संसाधनों का संपोषणीय प्रयोग, उपयोग, ठीक है। अब संपोषणीय उपयोग का मतलब क्या हुआ? सस्टेनेबल यूज़ का मतलब ये हुआ कि हम जो प्राकृतिक संसाधन हैं उनका इस प्रकार से प्रयोग उपयोग करें ताकि भविष्य की पीढ़ियों के लिए बचा रहे, ठीक है। और जैव विविधता का संरक्षण हो गया, प्रकृति संरक्षण, ये सब इसके मुख्य कार्य हैं। और एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये मतलब IUCN जो है वो संकटग्रस्त प्रजातियों के लिए सूची जारी करता है, जिसे कहते हैं रेड डाटा बुक। तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि रेड डाटा बुक कौन जारी करता है, तो वो IUCN ही जारी करता है। और लेकिन रेड डाटा बुक जो जारी की जा रही है वो 1964 से जारी की जा रही है, 1964 से, जबकि इसकी स्थापना तो 1948 में ही हो गई थी IUCN की, लेकिन रेड डाटा बुक कब से जारी की जा रही है? 1964 से। ये आप याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, ठीक है जी। अगला पॉइंट है IUCN में सरकारी संगठन तथा गैर सरकारी संगठन यानी जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन और नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन यानी एनजीओ, दोनों ही इसके सदस्य होते हैं। तो अगर कहीं पर ऑप्शन में दिया हो कि इसमें केवल सरकारी संगठन होते हैं तो वो गलत हो जाएगा, या अगर दिया हो कि केवल गैर सरकारी संगठन इसके सदस्य होते हैं तो वो भी गलत हो जाएगा, ठीक है। जो तो इसमें सरकारी संगठन और गैर सरकारी संगठन दोनों ही इसके सदस्य होते हैं। अगला पॉइंट है, IUCN को संयुक्त राष्ट्र महासभा का पर्यवेक्षक यानी ऑब्जर्वर का दर्जा प्राप्त है। तो ये प्रकृति संरक्षण के संबंध में या पर्यावरण के संरक्षण के संबंध में एकमात्र ऐसा संगठन है अंतर्राष्ट्रीय जिसे संयुक्त राष्ट्र महासभा का पर्यवेक्षक का दर्जा प्राप्त है। लेकिन ये एक लाइन मैंने आगे नोट कर रखी है, लेकिन यह संयुक्त राष्ट्र का कोई अंग नहीं है, कोई अंग नहीं है, कोई एजेंसी नहीं है यह संयुक्त राष्ट्र की, बस उसको एक संयुक्त राष्ट्र महासभा का पर्यवेक्षक का दर्जा प्राप्त है। यूनेप में हमने देखा था कि यूनेप जो है वो संयुक्त राष्ट्र की एक एजेंसी के तौर पे काम करती है, ठीक है, लेकिन वैसा यहाँ पर नहीं है, IUCN के साथ ऐसा नहीं है, ठीक है। लेकिन ये संयुक्त राष्ट्र की कोई एजेंसी नहीं है, बस पर्यवेक्षक का दर्जा इसको प्राप्त है संयुक्त राष्ट्र महासभा का, ठीक है। तो ये आप याद रखना। तो चलिए अब हम लोग जो है क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन है कि IUCN के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चार कथन दिए गए हैं और पूछा गया है कि कौन से कथन सही हैं। पहला कथन है इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है। दूसरा कथन है इसकी स्थापना 1964 में हुई है। तीसरा कथन है इसे संयुक्त राष्ट्र महासभा का पर्यवेक्षक का दर्जा प्राप्त है। और चौथा कथन है इसके द्वारा रेड डाटा बुक का प्रकाशन किया जाता है। तो बताइए कौन-कौन से इसमें कथन सही हैं। आप चाहें तो वीडियो को पॉज कर लीजिए और इत्मीनान से सोचकर इसका आंसर डिसाइड करिए और हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। देखिए अभी हम लोग हम लोगों ने पढ़ा कि इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है, तो पहला स्टेटमेंट सही है। स्टेटमेंट पूछ, मुख्यालय पूछ लिए जाते हैं तो आप ध्यान से उसको देखिएगा। इसकी स्थापना 1964 में नहीं हुई। कब हुई इसकी स्थापना? अभी हमने देखा 1948 में हुई है, ठीक है जी। तो दूसरा स्टेटमेंट तो रॉन्ग हो गया है, इनकरेक्ट है। तीसरा है इसे संयुक्त राष्ट्र महासभा का पर्यवेक्षक का दर्जा प्राप्त है, तीसरा भी सही है। और चौथा है इसके द्वारा रेड डाटा बुक का प्रकाशन किया जाता है, ठीक है। तो पहला, तीसरा और चौथा सही है, इसका मतलब C is the correct answer. एक चीज़ ध्यान से देखिए, UPSC भी बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन बनाता है। ये क्वेश्चन मैंने ही बनाया है। UPSC भी बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन बनाता है कि आपको हिंट हिंट देता है। अगर आपको ये दूसरा वाला स्टेटमेंट पता होता कि इसकी स्थापना 1964 में नहीं हुई है, 1948 में हुई है, ठीक है, तो आप इसको एलिमिनेट कर सकते थे, यानी दूसरा वाला तो नहीं होगा। तो अगर दूसरा नहीं होगा तो आप इसे एलिमिनेट कर सकते थे, इसे एलिमिनेट कर सकते थे और इसे भी एलिमिनेट कर सकते थे, और आपका आंसर आ जाता C is the correct answer. तो ऐसे कुछ क्वेश्चन ऐसे ज़रूर होते हैं, मतलब जो UPSC का रियल एग्जाम होता है प्रीलिम्स का, मतलब जिनको आप सॉल्व कर सकते हो। मतलब एक स्टेटमेंट अगर आपको पता है जिसके बारे में पूरी जानकारी, जैसे आपको यहाँ पर अगर पता होता कि IUCN की स्थापना 1948 में हुई है, बस इतनी सी बात अगर आपको पता होती तो भी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे, क्योंकि आप ये वाला तो एलिमिनेट हो ही जाता तो बाकी सब अपने आप हट जाते हैं, और तीसरा C is the correct answer, ठीक है जी। तो, तो दोस्तों कैसा रहा ये वीडियो हमें ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में, और जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, और ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।